Hello Friends, ओम साई राम। आज मैं बेबी कैप बनाने जा रही हूँ, अभी कैट वाली। तो इसके लिए मैंने सिलाई में क्या नंबर की सिलाई, दस नंबर की सिलाई में चालीस फंदे डाल लिए हैं। ये मैं ज़ीरो से ट्वेल्व मंथ बेबी का बना रही हूँ। आप अगर बड़े बच्चे का बनाएं तो थोड़े फंदे और डाल लें। इसके लिए मैंने फंदे डाल के चालीस और आठ सिलाइयों का बॉर्डर बिन लिया है। ये दोनों तरफ से सीधा सीधा, यानी सीधी तरफ से भी सीधा और उल्टी तरफ से भी सीधा बिनते बिनते देखिए ये पर्ल वाली डिज़ाइन हमने डाल ली है। अब मैं दो रंग का बना रही हूँ, इसलिए अब मुझे दूसरा रंग लगाना है। चलिए दूसरा रंग लगाते हैं। यहाँ तक तो बॉर्डर जो बनाए ये दस नंबर से बनाया है। अब ऊपर हम नौ नंबर की सिलाई लगाएंगे और दूसरा रंग भी लगाएंगे। तो दूसरा रंग ये, इसका मैंने स्वेटर भी बनाया है, उसी का कैप बना रही हूँ। दूसरे रंग से चार सिलाई बिनाई कर लेंगे सादा सादा। अब हमें ना फंदा यहाँ कुछ बढ़ाना नहीं है। नौ नंबर की सिलाई लगा के चार सिलाई बीन लेना है, सीधे तरफ से सीधा और उल्टे तरफ से उल्टा। ये देखिए चार सिलाई बन गई। अब हम दूसरा रंग लगाएंगे। ये देखिए हमने इसका स्वेटर भी बनाया था, इस डाल दिया स्वेटर हमने अपने चैनल पे। तो यही वाली डिज़ाइन हम कैप में भी बनाएंगे, इसी का सेट बना रही हूँ कैप। तो इस डिज़ाइन के लिए अब हम दूसरा रंग लगाएंगे। ये पूरी डिज़ाइन उल्टी सिलाई बुनते ही हुए ही पड़ेगी। तो शुरू में हम एक फंदा सीधा बुन लेंगे, उसके बाद तीन फंदों का, ये तीन फंदे लेंगे। एक बार ऐसे बुना, फिर ऊन पीछे किया, इसी में सीधा, फिर ऊन आगे किया और ये उल्टा। ये देखिए तीन फंदों का तीन बन गया। फिर आगे देखिए एक दो तीन, ये तीन फंदे लिए हमने, तीनों को एक में ले लिया। देखिए तीन फंदे हैं, तीनों को एक साथ ले लिया। अब हम पहले उल्टा बुनेंगे तीनों को लेते हुए, ऊन ये फंदे गिराने नहीं है। फिर ऊन पीछे करेंगे, इसी में तीनों को लेते हुए सीधा बुनेंगे, ऊन को आगे करेंगे और इसी में फिर थोड़ा ढीला ढीला बुनना है। ये देखिए फिर तीन फंदे एक साथ, उल्टा सीधा, उल्टा, ऐसे हम पूरी सिलाई डिज़ाइन डाल लेंगे। देखिए सारे फंदों में डिज़ाइन हमने डाल दी, इस तरह से आएगी। अब हमें क्या करना है, उल्टी सराई सिलाई पूरी उल्टी, फिर सीधा पूरा सीधा और उल्टा पूरा उल्टा बीन के फिर हमें सीधी तरफ सफ़ेद रंग लगा के ये वाला डिज़ाइन डालनी है, जैसे ये हमने डाली है। ये देखिए हमने इतना बना लिया है। अब ये जब भी हम रंग बदलेंगे तब हमें डिज़ाइन डालनी है। एक लाइन की ये डिज़ाइन है। देखिए हमने ये इतना बिन लिया है। अब हम दूसरा रंग लगाएंगे तो फिर डिज़ाइन पड़ेगी और उल्टा बिनते हुए ही डिज़ाइन पड़ेगी। अब देखिए इसके बाद हमें ये बुनना है। एक हमने सादा बिनना है इसको, एक फंदा सीधा बिन लेंगे, ठीक। अब उनको करेंगे आगे, आगे किया। अब तीन फंदों का एक फंदा, जब हम कलर चेंज करेंगे तभी ये डिज़ाइन पड़ेगी। एक, दो और तीन, यानी तीन फंदों का तीन। ये देखिए ये ये ऐसे ऐसे बिनते बिनते हमें जैसे हमने बनाया है, जब भी हमने देखिए रंग बदला है तब डिज़ाइन डाली है। ऐसे बिनते बिनते हमको लगभग दस या ग्यारह इंच की लंबाई करनी है। हाँ, दस या ग्यारह इंच की बॉर्डर सहित जब लंबा कर लेंगे दस या ग्यारह इंच। देखिए Friends हमने लंबाई पूरी बना ली है। ये हमारी जितनी हमें रखनी है कैप की, ऐसे दिखाती हूँ। ये देखिए साढ़े दस इंच है, हाँ साढ़े दस इंच है। अभी हमारी लंबाई कंप्लीट हो गई। हमने बॉर्डर भी बना दिया इधर और सारे फंदे उतार दिए। अब हमें क्या करना है, इसको हमें देखिए ऐसे कर लेना आधो आध, और इधर सिल लेना है और इधर सिल देना है। चलिए सिलते हैं। ये दोनों तरफ से डिज़ाइन को मिलाते हुए यहाँ तक सिल लेंगे, इधर भी और इधर भी। ये देखिए हमने दोनों तरफ सिल लिया, सीधा कर दिया इसको। अब हम यहाँ से सिलाई डालेंगे और यहाँ से सिलाई डालेंगे दोनों तरफ। तो जैसे कच्चा करते हैं हम लोग कपड़ों में, वैसे हमने ये डाला है। ये देखिए इसको ऐसे खींच लीजिए और खींच के फिर इधर से भी सिल दीजिए।
ये ऐसे बनाना है हमको नोक जैसा, दोनों तरफ। ये देखिए दोनों ओर हमने सिलाई कर दी। अब इसमें बांधने के लिए डोरी बनानी है। चलिए डोरी बनाते हैं। चलिए डोरी बनाते हैं। इसको बनाने के लिए हमें जितनी लंबी डोरी बनानी है उतना दो हिस्सा ऊन लेना है, यानी डबल ऊन लेना है। ये देखिए हमने डबल लिया है, एक ये और एक ये। एक हिस्से को आप उंगली में लपेट लेंगे ऐसे, और दूसरे में ये हमने एक बना लिया हुक। आप क्या करेंगे, ये देखिए जो हमारा ये दूसरा वाला है इसको इसके ऊपर ऐसे क्रोशिया के ऊपर लेंगे और इसमें से निकाल देंगे। फिर इसको क्रोशिया के ऊपर लेंगे, ऐसे निकाल देंगे। ये देखिए कितना आसान है डोरी बनाना। ये देखिए ऐसे तो क्रोशिया के ऊपर लीजिए और दोनों को ऐसे निकाल दीजिए। क्रोशिया के ऊपर लीजिए और ऐसे निकाल दीजिए। देखिए ऊन को क्रोशिया के ऊपर लीजिए और दोनों को एक साथ निकाल दीजिए। ऐसे ऐसे हम कम से कम इतनी डोरी बनाएंगे कि इसमें हमें बांध लें। इन दोनों किनारों पे हमें ये बांधना है जो हमने ये बनाया है बिल्ली का कान। चलिए डोरी बना लेती हूँ। ये देखिए डोरी हमने बना ली इतनी बड़ी बड़ी, दोनों बन गए। अब इसको हमें क्या करना है, ये जो हमने सिलाई डाली है इसमें इसको बांध देना है ऐसे फूल बना के। ये देखिए, ये देखिए हमने बांध दिया और ये कितना प्यारा लग रहा है ऐसे। तो प्लीज़ दोस्तों आपको ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें। Thank you, thank you for watching my video. Thank you.